Hey friends, welcome to my YouTube channel Easy Solution Motorsports में। अगर आपके पास splendor है और पीछे की Tail light है वो टूट चुकी है, आपको नई डलवानी है तो कौन सी कंपनी की डलवानी चाहिए और कितनी प्राइस में मिलती है, सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel. आप देख सकते हैं हमारे पास यूनो मिंडा कंपनी की पीछे की Tail light है, वो सबसे चीपेस्ट आपको पड़ेगी। उसके लिए मैंने ये अनबॉक्सिंग किया है और क्वालिटी हम चेक करेंगे तो किस तरीके से क्वालिटी है वो भी मैं बताऊंगा। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें बॉक्स में Tail Light Assembly हमें देखने को मिलती है, जिसमें यहाँ पे यूनो मिंडा की बेजिंग हमें देखने को मिलती है। वो हमें चेक करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि दूसरी कंपनी भी दूसरी कंपनी की भी आती है, जो क्वालिटी है वो उतनी नहीं रहेगी उसकी वजह से। अगर हमें कंपनी जैसी क्वालिटी चाहिए और प्राइस बहुत कम चाहिए तो यूनो मिंडा की बहुत ही बेस्ट है। आप देख सकते हैं चारों ओर से मैं दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से दिखती है। Tail Light Assembly में अंदर की ओर हमें बल्ब देखने को नहीं मिलता है, ब्रेक लाइट बल्ब हमें अलग से लगाना पड़ता है, कंपनी से हमें प्रोवाइड नहीं होता है। पीछे की पीछे की ओर कुछ इस तरीके से वायरिंग हमें देखने को मिलती है, जहाँ पे दो बोल्ट होते हैं वो हमें डायरेक्ट फिट करने होते हैं Tail light ब्रैकेट में, और तीन पिन का इस तरीके का सॉकेट हमें देखने को मिलता है जो वायरिंग में हमें डायरेक्टली लगा देना है और हमारा जो ब्रेक लाइट है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का बॉक्स हमें देखने को मिलता है यूनो मिंडा, जो ओई सप्लाई में है और बहुत ही अच्छे पार्ट बनाती है। यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं the quality can we trust, ऐसा हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे बहुत सारे कंपोनेंट बनाती है यूनो मिंडा कंपनी। और Tail light की बात करूँ मैं तो आप देख सकते हैं दो सौ बीस रुपये इसकी प्राइस है, जो अराउंड दो सौ में आपको मिल जाएगी और बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में ये हमें देखने को मिलती है अच्छी क्वालिटी में। और ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. Thank you.